पुल्वामा अटाक के बाद शबाना जावेद ने पाकिस्तान यात्रा की रद फूलल सतो पुल्वामा में हुए आतंकी हमले ने पूरे देश को शौक में डाल दिया है 42 जवानों के शहीद हुने के बाद पूरे देश में दुख और शौका माहौल है हिंदी फिल्म इंडिस्ट्री की कई हस्तियों ने सोशल मीडिया पर आतंकी हमले की कड़ी निंदा की है वहीं दूसरी तरफ जावेद अख्तर और शबाना आजमी ने अपने आगामी पाकिस्तान में हुने वाले एक समारों में हिसाब बनने को लेकर अहम फैसला लिया है दरसल कराची आर्ट काउंसिल ने जावेद और शबाना को कराची आने करणियोता दिया था जहां कैफी आजमी को लेकर एक भव्य समारों होने वाला था लेकिन अब जावेद अख्तर ने ट्विटर पर जानकारी दी है उन्होंने लिखा है कि कराची आर्ट काउंसिल ने हमें यूता भेजा था शबाना और मैं वहाँ दो दिनों के लिए जाने वले थे वहाँ कैफी आजमी की पोईटरी पर समार हो था लेकिन हमने इस हमले के बाद इस यात्रा को कैंसल कर दिया था उन्होंने लिखा है कि वर्ष 1965 में जब भारत और पाकिस्तान युद्ध हुआ था उसके बाद कैफी ने लिखा था और फिर कृष्ण ने अर्जुन से कहा बता दें कि इस हमले के बाद कई कारेक्रम में फिर बदल हो गए हैं और एक बार फिर से माहौल में आक्रोश है आतंकी हमले को लेकर कई फिल्मी हस्तियों ने दुख जताया है मोहित रैना जो की उरी अटाइक पर बनी फिल्म उरी का आहम हिस्सा रहे हैं उन्होंने इस हमले पर शौक जताते हुए कहा है कि ये दुखद है कि हमारे जवान इस तरह से शहीद हो रहे हैं और उन्हें पूरी उमीद है कि सरकार इस पर सही और उचित जवाब देगी